तो भाई साहब स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस प्यारे से गेम प्ले में। और आज हम लोग आए हैं मिड टेस्टिंग और इन लोगों ने अपने अपने गलती से मुझे गले का बेल्ट दे दिया था। यार इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी मुझे नहीं देनी चाहिए।
ये क्या है?
तो भाई साहब यहाँ पास हमको मिल चुके हैं ऊजी जी की सबसे छोटी और सबसे अच्छी गन अगर आपको चलाने आती है तो। ऊजी से आप कोई भी बंदे बड़े आसानी से मार सकते हो। और यहाँ पास हमें मिल चुकी है स्कारल। स्कारल तो मिल चुकी है लेकिन स्कारल मुझे ज़्यादा खास पसंद नहीं।
One hour later.
तो भाई साहब यहाँ पास PUBG की शॉपिंग करने के बाद मैं आ चुका हूँ बंदे ढूँढने। शुरू में तो उतारने से पहले डर रहा था कि यहाँ बंदे ना आ जाएँ। अब मैं पछता रहा हूँ कि यहाँ बंदे क्यों नहीं आए। तो चलो अब कहीं ना कहीं जाके मुझे बंदे ढूँढने ही पड़ेंगे। यार इतने बड़े बड़े घर हैं लेकिन बंदे फिर भी नहीं है, पता नहीं कहाँ चले गए। तो फाइनली यहाँ पास मेरे को एक बॉट मिल चुका है और इस बॉट को मैंने नॉक कर दिया। अब इस बॉट से पूछता हूँ कि इसके बाकी साथी कहाँ हैं। चिंता मत करो, ऑल में पूछ लूँगा मैं।
सॉरी सॉरी
तो भाई साहब फाइनली यहाँ पास मेरे को बंदे मिल चुके हैं, लेकिन PUBG में इतना घास है कि समझ नहीं आ रहा बंदे है कहाँ। तो यहाँ पास मेरे को एक बंदा मिल चुका है, लेकिन ये बंदा मेरे को बॉट की तरह क्यों लग रहा है? चलो कोई बात नहीं, मेरे को तो बंदों से मतलब। अब PUBG वालों ने बॉट भेजा, इसमें मेरी क्या गलती? तो यहाँ पास मुझे किसी और बंदे के फुट स्टेप सुनाई दिए थे। तो ये क्या, ये बंदा तो यहाँ छुपा है, लेकिन ये बंदा ज़्यादा देर तक मुझसे बच नहीं पाएगा। और ये क्या, इसके पास तो बहुत ही अच्छी गाड़ी है, तो इसकी गाड़ी भी हम ले लेंगे। लेकिन मुझे लगता है इसके आसपास साथियाँ हैं और मैंने इसको फिनिश नहीं किया है, इसलिए वो इसे रिवाइव देने आ सकते हैं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो चलो मैं जल्दी से उसको फिनिश करके आता हूँ। ये क्या, एक बंदा तो सांप बन के लेटा है। दोस्तों मैंने इसको भी, अरे अरे नॉक कर दिया, बोलने ही वाला था कि कोई पीछे से मुझे नॉक कर गया। ये क्या, जिस बंदों को मैंने नॉक किया है ये तो उसी का टीममेट है और इसने मुझे नॉक कर दिया। लेकिन यहाँ पास मेरी बचने की चांसेस ज़ीरो के बराबर है, क्योंकि इतने में कौन छोड़ेगा यार, कौन इतना बेवकूफ़ है मेरी तरह। तो यहाँ पास दो नंबर और तीन नंबर, यानी कि मैं चार नंबर को बहुत देर से रिवाइव देने के लिए बोल रहे हैं, माने रिकॉल, लेकिन ये आलसी कर ही नहीं रहा। लगता है ये धीरे धीरे उसी रास्ते जा रहा है। एक नंबर तो फिलहाल अपने कहीं पे व्यस्त है बंदे मारने में, लेकिन उसे पता नहीं आगे जाके वो ही मरेगा, क्योंकि सोलो वर्सेस स्क्वाड थोड़ा मुश्किल है यार, मारना नहीं मार सकता वो। तो फाइनली चार नंबर हमको रिकॉल करने पहुंच गया, लेकिन ये क्या, किसी ने तो अपने बंदे को रिवाइव कर लिया। मतलब इन्हें बोलते हैं टीममेट। ये तो लूटपाट करते करते पूरा टाइम ही ख़त्म कर गए।
और पता नहीं अब ये अकेले खेल के क्या कर लेंगे। तो चलो थोड़ी देर तो इनके ही गेम प्ले देख लेते हैं और पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है। तो यहाँ पास एक नंबर नॉक हो गया है और ये उसे रिवाइव, ये क्या ही किसी को रिवाइव देगा, इसे तो खुद रिवाइव की ज़रूरत है। तो चलो आज की गेम प्ले यहीं तक। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। अच्छा मेरा रैंक नहीं घटा, वरना चार नंबर के ऊपर माल आने का केस कर देता।